Mridula Garg ji की कहानी सुनाने जा रही हूँ। शीर्षक है, Ek Aur Vivah। तो आखिर कोमल जी ने विवाह कर लिया। प्रेम ने सुसज्जित वधु का हाथ दबाते हुए कहा, अजी, यह कोई हमारी तुम्हारी तरह पल्लू पकड़कर किया गया विवाह थोड़े है। प्रेम विवाह है, एकदम अपनी पसंद, अपनी इच्छा। ऐक्य की उत्कट लालसा। श्रीमती श्रीवास्तव ने कटुता को हँसी से ढकने का निष्फल प्रयास करते हुए कहा, प्रेम विवाह के अलावा द्वेष विवाह कैसा होता है जी? रानी ने कहा और वातावरण में आ रही कटुता हँसी में बह गई। श्रीमती श्रीवास्तव की बात एक तरह से कोमल की कही हुई थी। जब तक वह कॉलेज के स्टाफ रूम में कहा करती थी, मैं व्यवस्थित विवाह में विश्वास नहीं करती। वह विवाह नहीं, जबरदस्ती किसी का पल्लू पकड़ लेना होता है। दो कारणों से ऐसा करने की आवश्यकता पड़ती है, आर्थिक अवलंबन की खोज या शारीरिक भूख। पहले की हमें ज़रूरत नहीं है और रहा दूसरा, तो उसके लिए विवाह की आवश्यकता नहीं है। बेहतर है मुक्त प्रेम जो बासी होने पर फेंका जा सकता है। विवाह तय करना चाहिए जब पुरुष को उसके बिना सब अर्थहीन मालूम पड़े और स्त्री उसके बिना भी पूर्ण समर्पण को व्यग्र हो, तभी वास्तविक ऐक्य हो सकता है। चार बहनों के परिवार में कोमल बुद्धिजीवी मानी जाती थी। पिता बुद्धिजीवी थे ही, शोर एक कंपनी के मालिक, नौकर चाकर गाड़ी बंगला से लेकर पुत्र के अभाव में पुत्रियों को उच्च शिक्षा और स्वतंत्र विचार देने में जुटे थे। सब बहनों में कोमल पढ़ने लिखने में तेज थी। स्कूल कॉलेज में हमेशा प्रथम आती रही। साथ ही नाटक, व्याख्यान, विचार गोष्ठी आदि में आगे रहकर उसने राजनीति शास्त्र में पीएचडी कर डाला। अपने विचारों को बिना हिचक स्पष्ट कह देना उसका व्रत था। बुद्धिजीवी होने के नाते उसके विवाह की चिंता माँ पिता को नहीं थी। उनका ख्याल था उसे विवाह में रुचि नहीं होगी। बड़ी और छोटी बहन का सुपात्र देखकर यथासंभव यथा समय भी विवाह हो गया। कोमल दिल्ली के एक कॉलेज में लेक्चरर हो गई। पढ़ने लिखने और तर्क करने में समय बिताने लगी। देखने में कोमल सरस प्रेयसी नारी थी। दुबली पतली देह, गेहुआ रंग, साधारण नाक नक्श पर बड़ी बड़ी रसीली आँखें और भावप्रवण वाणी। लगता यह अपनी आँखों से व्यंग्य का आवरण हटाकर किसी पुरुष पर टिका दे तो चारों ओर का वातावरण सुरभि बन लुप्त हो जाए। ऐसा ही मधुमास उसकी वाणी में छिपा था, पर सुनने को मिलती थी वही हल्के व्यंग्य से लिप्त तर्क से बोझिल बातें।
एक दिन उसने यह ज़रूर कहा था, जीवन में हमें सेक्स से ज़्यादा रोमांस की खोज होती है और व्यवस्थित विवाह का अर्थ है रोमांस को तिलांजलि। इस पर रानी ने कहा था, विवाह सभी व्यवस्थित होते हैं। यहाँ बाहरी सज्जा को परख कर और वहाँ बाहरी सज्जा में बहकर। सच्चा प्रेम होने से उसे विवाह की अग्नि परीक्षा में न डाला जाए तो अच्छा है। जहाँ तक अपना सवाल है, मुझे बच्चे चाहिए, बिना विवाह के मिल जाए तो बहुत खूब, वरना विवाह करना ही पड़ेगा। रानी चंचल, आत्मनिर्भर और स्पष्टवादी लड़की थी। पिता थे नहीं, वहीं माँ और छोटे भाई बहनों का पोषण कर रही थी। इसलिए सत्ताईस वर्ष की होने पर भी विवाह नहीं कर पाई थी। उसका विशेष गुण था हंसना औरों पर और अपने पर। उसकी बात सुन कोमल मुस्कुरा दी थी। वह बर्ट्रेंड रसेल से सहमत थी कि मातृत्व की भूख स्वतंत्र व्यक्तित्व की स्त्रियों को नहीं होती, कम से कम अनिवार्य रूप से नहीं। अब कोमल दुल्हन बनी बैठी है और बारात के आने का इंतज़ार कर रही है। उसने सुना, रानी कह रही है, जो हीरे की अंगूठी अंगूठी पर चमक रही है, मदन जी का उपहार है। भेंट कहाँ हुई? प्रेम ने पूछा। किसी काम से इनके पिताजी के पास आए थे। कोमल जी वहाँ विराजमान थी। बस जो आपस में छिड़ी काम धाम भूल गया। आठ वर्ष अमेरिका रहकर आए हैं। पहले सकुचाए कि भारतीय महिला से कैसे पेश आया जाए, फिर एक दिन रास्ते में भेंट हो गई। कोमल जी ने चाय पीने का सुझाव रख दिया। फिर क्या था, लगुना में बैठकर दिल की कह गए और अगले दिन अंगूठी लेकर हाजिर कि हाँ कहो, वरना यहीं बैठा हूँ। फंस गई कोमल जी। बात एक तरह से कोमल की कही हुई थी, भाषा रानी की जरूरी थी। हाँ, अंगूठी कोमल ने स्वयं खरीदी थी। जब उसकी सबसे छोटी बहन की शादी की बातचीत चली तो माँ ने कहा, एक बार कोमल से भी पूछ लेना चाहिए, छब्बीस पार कर चुकी है। सचमुच कोमल छब्बीस पार कर चुकी थी। रोमांस की प्रतीक्षा प्रतीक्षा बनी हुई थी। तब तक न वह किसी पुरुष की ओर आकर्षित हुई थी, न कोई पुरुष उसकी ओर। क्षणिक रूप से हुए होंगे पर चिंगारी भड़क नहीं पाई थी। अब माँ की नज़र में सुपात्र जुट गया था। कोमल से उन्होंने कहा, लड़का आठ साल अमेरिका रहकर आया है, न्यूक्लियर फिजिसिस्ट है, ट्रॉम्बे में काम कर रहा है, शायद वापस अमेरिका चला जाए। स्वतंत्र विचारों का है, मिलने में क्या आपत्ति है। फिर कुछ सकुचाकर यह भी जोड़ा था, सुंदर है, लंबा चौड़ा।
कोमल ने कह दिया था, ठीक है, यह सर्कस भी हो जाए। पहली बार उसे उस तीस वर्षीय सुंदर युवक से घर पर भेंट हुई। मदन वाकई आकर्षक था। आकर्षण था, पौरुष था, साफ त्वचा, चौड़ा माथा, कांतिमय नेत्र, ठोड़ी के बीच गदगदा, सजी संवरी मूछें, भारी काले चमकदार केश और ऊँचा भरा भूरा शरीर। चौड़े माथे पर संवरे भारी केश चेहरे को लावण्य दे रहे थे। सूट के नीचे उसकी मांसपेशियाँ रह रहकर फड़क उठती थीं। कोमल ने देखा और शारीरिक पुलक अनुभव की। चाय पानी हुआ, जैसा वहाँ से लौटे लोगों के साथ आमतौर पर होता है। बातचीत अमेरिका के बारे में हो रही थी। वहाँ की जिंदादिली, यहाँ का आलसीपन, वहाँ की आधुनिकता, यहाँ की पुरातन भक्ति। बीच बीच में कोमल व्यंग्य कस देती थी, पर जो उत्तर मिलता उसमें उसको कम परख ज़्यादा होती। अच्छा, यहाँ से लोग अमेरिका जाकर अमेरिकनों की तरह क्यों बोलने लगते हैं? कोमल ने पूछा। मदन का अंग्रेजी उच्चारण अमेरिकन छाप लिए हुए था। शायद इसलिए कि अंग्रेजी हमारी अपनी भाषा नहीं है। हम उसे दूसरों की तरह बोलने की कोशिश करते हैं, जो भी नकल करने को मिल जाए, अंग्रेज या अमेरिकन, मदन ने कहा। यानी जरा ठेस नहीं लगी थी। चाय के बाद कोमल के पिता ने कहा, तुम लोग बैठो, हम एक रिसेप्शन में जा रहे हैं, पौने घंटे तक लौट आएँगे। वे और माँ चले गए थे। कहानी समाप्त। अगर कहानी पसंद आए तो इसे Like, सब्सक्राइब और Share ज़रूर करें। धन्यवाद।